Hello guys, SK11 EXPERT channel में मैं आपका स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में मैं यहां पर बात करने वाला हूं जो आपको PLO vs MUS, यानी कि जो आपको BSCU MU Plovdiv versus medical university Sofia के बीच में यहां पर फैन कोड ECS T10 Bulgaria का यहाँ पर कल का जो आपको पहला टी टेन मैच खेला जाता दिखेगा, उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। पहले गाइज हम यहाँ पर देखेंगे जो कल मैचेस हुए हैं दोनों टीम्स के, यानी कि दोनों टीम्स दो दो मैचेस खेली हैं, तो हम वहाँ उस मैचेस के स्टैट्स देखेंगे। साथ में गाइस मैं आपको लास्ट ईयर की भी दोनों टीम्स के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो बताऊंगा। सबसे मेन बात गाइस, पहले मैं आपको रिजल्ट दिखाऊंगा कल के टी टेन मैच का। कल के टी टेन मैच में तो कमाल ही हो गया, आप यहाँ पर ये रिजल्ट देख सकते हैं। सेकेंड टी टेन में काफ़ी सारे लोगों ने यहाँ पर grand league, mini grand league सब कुछ वो, वो यहाँ पर जीता है। आप प्रूफ यहाँ पर देख सकते हैं। मेरा पहले आप रिजल्ट देख लीजिए, ये सेकेंड टी टेन का रिजल्ट है, ठीक है। मेरा मिनी ग्रैंड लीग में रैंक वन था और जो ग्रैंड लीग था उसमें मेरा रैंक नाइन था। उसके अलावा स्मॉल लीग में तो क्लीन स्वीप हुआ ही, यहाँ पर प्राइम कैप्टन ऐप में भी मिनी ग्रैंड लीग वन हुआ। तो कल का दिन बहुत कमाल का गया। आप भी अगर ऐसी विनिंग करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि final team अपडेट आपको वहीं पर मिलती है। तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना। तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कर कर ज्वाइन कर सकते हैं। इस मैच की भी आपको final team अपडेट यहीं पर मिलेगी, तो आप ज्वाइन करना ना भूलें। आज भी मेरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको यहाँ पर बेस्ट से बेस्ट टीम प्रोवाइड कर सकूँ। वैसे मैं आपको कभी भी रिकमेंड नहीं करता हूँ कि आप मेरी टीम से खेलें, आप खुद की टीम से भी यहाँ पर खेल सकते हैं। चलिए गाइज, इस मैच के बारे में हम यहाँ पर बात करते हैं। मैच के बारे में बात करने से पहले मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, अब आप ज़्यादा यहाँ पर इन्वेस्ट करने की कोशिश ना करें। टी टेन मैचेस हमेशा रिस्की होते हैं, तो मेरी प्रेफरेंस यही आपके लिए रहेगी कि आप ज़्यादा ग्रैंड लीग और मिनी ग्रैंड लीग पर फोकस करें। पहले बात करें अगर हम पीएलओ टीम के बारे में, ये टीम यहाँ पर दो मैच खेली है, ठीक है। दो में से एक मैच जीती है और एक मैच उनका बारिश के चलते अबॉन्डेड हो गया है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग टीम है बहुत ज़्यादा। पहले मैच में तो इनको मेन, इनके जो सबसे मेन ऑलराउंडर है सुलेमान अली, वो भी नहीं खेले थे, फिर भी टीम जीत गई। और वहीं जो एम एम यू एस की टीम है वो दो मैच से दोनों मैच हार गई। गाइज एम यू एस की टीम पहला मैच तो बहुत करीब हारी, लेकिन दूसरा मैच वो बुरी तरीके से हारी। एम यू एस के उतने प्लेयर तो टीम तो बहुत अच्छी है एम यू एस की, लेकिन उनके प्लेयर ने पहले दिन परफॉर्मेंस नहीं दिया। तो आज देखना होगा किस तरीके से यहाँ पर एम यू एस की टीम यहाँ पर परफॉर्म करती है। अब चलिए पीएलओ के पहले हम प्लेइंग इलेवन और सीरीज के स्टैट्स देखते हैं। सैम हुसैन विकेट कीपर बहुत कमाल की प्लेयर है, 67 रन इन्होंने किए नॉट आउट पहले मैच में। सुलेमान अली पहला मैच खेले नहीं, जो कि टीम के सबसे मेन ऑलराउंडर हैं, और दूसरे टी टेन मैच में पंद्रह रन इन्होंने नॉट आउट किया। जब बारिश आ गई दूसरे ओवर में ही गाइस, लेकिन तब तक इन्होंने पंद्रह रन बना लिए थे। आदित्य पटनम इन्होंने दस नॉट आउट किए पहले मैच में, दूसरे मैच में तो बैटिंग आई ही नहीं किसी को क्योंकि बारिश के चलते, ठीक है। और पहले मैच में भी यहाँ पर सैम हुसैन और पटनाम की ही बैटिंग आई, इसलिए आपको उन्हीं दोनों प्लेयर का यहाँ पर स्कोर दिखेगा, तो ये आप ध्यान रखिएगा। अली हुसैन ने दो ओवर में तेरह रन देकर दो विकेट ली पहले मैच में।
आमिर नाखुदा ने दो ओवर में एक मेडन ग्यारह रन देकर एक विकेट ली पहले मैच में। जलाल आसिफ ने दो ओवर में सोलह रन देकर एक विकेट ली। विष्णु सुरेश बाबू को पहले मैच में कुछ भी करने का मौका नहीं मिला। वैसे प्लेयर ठीक है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। वकास गोंडल ने दो नॉट आउट किए दूसरे टी टेन में, ठीक है, ध्यान रखिएगा दूसरे टी टेन में ये ओपन करने आ गए थे, तो एक्सपेक्ट करिएगा गोंडल थोड़े से ऊपर आ सकते हैं। मैंने बैटिंग ऑर्डर इनका नीचे रखा है, लेकिन ये ऊपर आ सकते हैं। एल्विन पॉल को दोनों मैच में कुछ भी करने का मौका नहीं मिला। हामिद हुसैन को भी यहाँ पर गाइस कुछ भी करने का मौका नहीं मिला। पर्थ आचार्य पहले मैच में इन्होंने दो ओवर डाले, छब्बीस रन दिए, लेकिन इनको विकेट नहीं मिला। लेकिन ये बॉलर अच्छे हैं, ठीक है। पहले टी टेन में यहाँ पर मोहम्मद उज्जैर खेले थे, जिन्होंने दो ओवर में अठारह रन देकर एक विकेट लिया था, लेकिन दूसरे टी टेन में इनको नहीं खिलाया गया था। तो अगर उज्जैर आएंगे तो यहाँ पर हामिद हुसैन की जगह हुसैन की जगह पर आ सकते हैं, लेकिन मुझे कम चांस लग रहे हैं, ठीक है। यहाँ से जो मेरे हिसाब से की प्लेयर्स हैं, सैम हुसैन, सुलेमान अली, आदित्य पाटना, आदित्य पाटना उतने में नहीं है मेरे हिसाब से, अली हुसैन रहेंगे, आमिर नाखुदा रहेंगे, ठीक है, ये चार हो गए। और यहाँ पर मैं बात करूँ तो पर्थ आचार्य, ये पांच प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है पीएलओ का, तो आप इनका ध्यान रखिएगा। आप दूसरी टीम पर चलते हैं जो कि एमयूएस की टीम है यहाँ पर गाइस, तो हम उनके बारे में यहाँ पर बात करते हैं। तो एमयूएस के बारे में अब यहाँ पर प्लेइंग इलेवन और उनका सीरीज का आप स्टैट्स यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे इनके लिए ओमर रसूल ओपन करते हैं, ठीक है, विकेट कीपर है, ठीक प्लेयर है। पिछले साल इनका परफॉर्मेंस ठीक था, उतना अच्छा भी नहीं था लेकिन ठीक था। उमर रसूल ने पहले मैच में बारह किए, दूसरे में तीन। ईशान डिसिल्वा बहुत कमाल के प्लेयर हैं, बुल्गारिया के नेशनल टीम के लिए खेलते हैं। अभी पिछले सप्ताह ही उन्होंने सेंचुरी मारा है बुल्गारिया नेशनल टीम के लिए, लेकिन पहले दिन एक और तीन रन ही कर पाए, लेकिन प्लेयर में कोई कमी नहीं है, बहुत कमाल के प्लेयर, तो ध्यान रखिएगा इनका। फिरास हुसैन एक और चार रन, कुछ खास प्लेयर है भी नहीं। Kevin D'Souza sixty four not out और इलेवन, यहाँ पर ये अच्छा खेले, पहले मैच में बहुत कमाल का खेले थे, लगभग टीम को जिता दिया था। आखिरी ओवर में तो इनको स्ट्राइक नहीं मिला, जिसके चलते टीम दो या तीन रन से हार गई। ए निस्कन, इन्होंने बारह रन किए पहले मैच में, साथ में एक ओवर डाला लेकिन विकेट नहीं मिला। दूसरे मैच में छः रन किए और एक ओवर डालकर दो विकेट लिए। और अगर आपको याद होगा गाइस तो दूसरे टी टेन में हमारे यही डिफरेंशियल पिक थे और इन्होंने ही हमें ग्रैंड लीग और मिनी ग्रैंड लीग यहाँ पर जिताया था। तो एल्विन नेस्को से गाइस ध्यान रखिएगा, एक बार फिर से ये कमाल के आपके लिए प्लेयर बन सकते हैं। अली रसूल ग्यारह रन पहले मैच में, एक ओवर में कोई विकेट नहीं, सात रन देकर। दूसरे मैच में आठ रन और एक ओवर में बारह रन देकर कोई विकेट नहीं। एहसान राजा तीन रन दूसरे टी टेन में। पहले टी टेन में निखिल ओलिवेरिया खेले थे, जो कि एक अच्छे प्लेयर है। पिछले साल का अगर आप स्टैट्स देखेंगे, जो कि मैं आपको आगे दिखाऊंगा तो आपको लगेगा, लेकिन पहले मैच में इनकी बैटिंग नहीं आई थी और दूसरे मैच में ये खेले नहीं। तो अब देखना होगा इन दोनों में से कौन खेलता है। हुजैफ यूसुफ, इनका मुझे एक्शन बहुत कमाल करेगा। पहले मैच में तो दो ओवर में इक्कीस रन देकर कोई विकेट नहीं मिला, लेकिन दूसरे मैच में उन्होंने दो ओवर में पाँच रन देकर दो विकेट ली। बहुत अच्छे बॉलर हैं। एल्बिन जैकब मेरे हिसाब से इस टीम के सबसे मेन बॉलर हैं। पिछले साल बहुत कमाल का परफॉर्मेंस था, इस साल अभी तक दोनों मैचेस में नहीं चले। दो मैच दो ओवर में तेईस रन पहले मैच में और दो ओवर में चौबीस रन दूसरे मैच में। विकेट नहीं मिला, लेकिन बॉलर बहुत कमाल के हैं। केविन जॉर्ज ने पहले मैच में दो ओवर में बाईस रन देकर कोई विकेट नहीं मिला, दूसरे मैच में इनको बॉलिंग करने का भी मौका नहीं मिला। डेलरिक विनो ने पहले मैच में दो ओवर में इक्कीस रन देकर दो विकेट ली और दूसरे मैच में ये गाइस पहला ओवर डाल ही रहे थे, उतने में ही मैच खत्म हो गया जिसमें इन्होंने 18 रन दे दिए थे। वैसे डेल्डिक बिनो भी एक अच्छे बॉलर हैं। यहाँ से अगर मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स पूछेंगे तो ईशान डिसिल्वा, ओमर रसूल, केविन डिसूजा, उसके अलावा यहाँ पर बात करेंगे तो ए निस्कन, हुजैल यूसुफ, अल्विन जैकब और डेल्डिक विनो, ठीक है। यही मैं आपको प्लेयर्स रिकमेंड करूंगा, इन्हीं में से आप सिलेक्ट करने की कोशिश करिएगा। अब चलिए गाइस मैं आपको यहाँ पर लास्ट ईयर का फुल स्टैट्स प्लस इन्फो बता देता हूँ। ये तो मैंने आपको दो मैचेस के बताए, यानी कि सीरीज के स्टैट्स बताए। जो मेन स्टैट्स मैं आपको बताऊंगा ये तो अब बताऊंगा। ये PLO का पहले आप लास्ट सीजन का फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख लीजिए। ये मोस्ट रन्स का है, यानी कि किस प्लेयर ने कितने रन्स किए थे, और ये मोस्ट विकेट्स का है, ठीक है। ये आप एक बार देख लीजिए, मैंने कल यहाँ पर एक्सप्लेन भी किया था, तो आज मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, आप सिंपली देख सकते हैं। और ये MUS का लास्ट सीजन का फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख सकते हैं। ये यहाँ पर मोस्ट रन्स का है और ये यहाँ पर मोस्ट विकेट का, ठीक है। ये भी मैंने आपको कल यहाँ पर एक्सप्लेन किया था, आज मैं यहाँ पर गाइज ये MUS का लास्ट सीजन का फुल स्टैट्स प्लस इन्फो है, वो दूसरी टीम का मैंने आपको दिखाया दिखा दिया था, तो ये आप यहाँ पर करेक्ट कर लीजिए। ये मोस्ट रन्स का है, यानी कि किस प्लेयर ने कितने रन्स किए थे, और ये मोस्ट विकेट का। यहाँ पर आप अगर आप देखेंगे तो विकेट में आपको जैकब का नाम दिखेगा, जिनके बारे में मैंने आपको रिपीट किया था, साथ में निखिल ओलिवेरिया का भी नाम दिखेगा, ठीक है। तो ये दोनों अगर प्लेयर इंपॉर्टेंट है, निखिल ओलिवेरिया खेलते हैं तो ग्रैंड लीग के लिए अच्छे पिक बनेंगे, और जैकब तो मेरे हिसाब से स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों के लिए अच्छे पिक है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। तो गाइस यहाँ तक मैंने एकदम अच्छे से आपको डिटेल में सारा कुछ बता दिया, सीरीज का भी स्टैट्स बता दिया, लास्ट ईयर का भी स्टैट्स बता दिया। अगर आपको यहाँ तक वीडियो पसंद आया हो तो आप एक लाइक कर सकते हैं और साथ में वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। अब चलिए हम यहाँ पर अपनी टीम डिस्कस करते हैं। पहले आते हैं यहाँ पर हम विकेट कीपर सेक्शन पर। विकेट कीपर सेक्शन पर अगर आते हैं यहाँ पर ओमर रसूल, ईशान डिसिल्वा, सैम हुसैन और ए नखुदा, चारों अच्छे प्लेयर्स हैं, ठीक है। ओ रसूल और यहाँ पर एस हुसैन, यहाँ पर मेरे हिसाब से दोनों विकेट कीपिंग करेंगे। I D Silva as a batsman खेलेंगे और ए नखुदा एज ऑलराउंडर खेलेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको एस हुसैन को पिक कर लेना है, जो कि एक कमाल के प्लेयर है, पहले मैच में बहुत कमाल का खेले थे, ओपन कर सकते हैं। नेक्स्ट में यहाँ पर नेक्स्ट मैं यहाँ पर ए नखुडा को भी लूँगा क्योंकि ये ऑलराउंडर का काम करेंगे, ठीक है गाइस। यहाँ पर अभी के लिए मैं यहाँ पर ईशान डिसिल्वा और ओ रसूल को पिक नहीं कर रहा हूँ। ओ रसूल को तो यहाँ पर पिक करेंगे भी लोग, लेकिन अगर आप मुझसे पूछेंगे तो ओ रसूल से ज़्यादा बेटर बैट्समैन ईशान डिसिल्वा है, तो ग्रैंड लीग में तो आप मस्ट ट्राई करेगा, और अगर स्मॉल लीग में भी हो सके तो आप ले सकते हैं गाइस। लेकिन अभी के लिए मैं यहाँ पर एस हुसैन और ए नखुदा के साथ ही जाऊँगा। अब बैटिंग सेक्शन पर आते हैं, जहाँ पर केविन डिसूजा और ए हुसैन दोनों इंपॉर्टेंट है। केविन डिसूजा बहुत अच्छे बैट्समैन है और ए हुसैन बहुत अच्छे ऑलराउंडर हैं, तो दोनों का आपको लेना है। नेक्स्ट में यहाँ पर देखेंगे तो मैं यहाँ पर निक-, यहाँ पर निस्कन को ही लूँगा। यहाँ पर सुरेश बाबू आपके लिए ग्रैंड लीग के अच्छे पिक हैं, और पॉल यहाँ पर और गोंडल में उतना रिकमेंड नहीं करूँगा। निक्सन अच्छे प्लेयर हैं, हाँ हमें इस प्लेयर ने गाइज मुझे यहाँ पर सेकेंड टी टेन में मिनी ग्रैंड लीग भी जीता है, तो मैं इनको जरूर यहाँ पर पिक करूंगा। प्लेयर भी अच्छे हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्म कर सकते हैं। यहाँ पर अगर निखिल ओलिवेरिया खेलते हैं या फिर बी गत्तापुर, तो दोनों अच्छे पिक बनेंगे ग्रैंड लीग के लिए। बी गत्तापुर को तो आप यहाँ पर स्मॉल लीग में भी कंसिडर कर सकते हैं। अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर, जहाँ पर सुलेमान अली नंबर वन चॉइस है मेरे हिसाब से, सबसे बेस्ट चॉइस है इस मैच में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए सुलेमान अली, तो इनको मैं यहाँ पर लूंगा। उसके अलावा यहाँ पर एफ हुसैन है, ए पाटनाम है, ये दोनों गाइज एज बैट्समैन खेलें, ठीक है। बॉलिंग तो ये कर नहीं रहे, जिसलिए मैं ट्राई नहीं करूंगा। एफ हुसैन वन डाउन आ रहे हैं और ए पटना में यहाँ पर पहले टी टेन में तो ओपन आए थे, लेकिन मुझे नहीं लगता ओपन आएंगे, वन डाउन या फिर टू डाउन आ सकते हैं। आप लेना चाहते हैं तो दोनों के ले सकते हैं, मैं नहीं ट्राई करने वाला हूँ। ए रसूल को भी मैं ट्राई नहीं करूँगा, वैसे ज़्यादा बॉलिंग ये करते नहीं है, एक ओवर ही डालेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, और बैटिंग भी इनका कुछ खास नहीं है। सिलेक्शन भले ही हाई है लेकिन मैं नहीं पिक करने वाला, ठीक है। तो मैं एक ही ऑलराउंडर के साथ अभी के लिए जाना प्रेफर करूँगा। जे आसिफ एक ठीक प्लेयर है, आप उनको ले सकते हैं गाइज, ये अच्छे प्लेयर बन सकते हैं आपके लिए, ठीक है। अभी के लिए मैं नहीं ले रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे बाद में। पहले अब हम चलते हैं बॉलिंग सेक्शन पर, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन पर यहाँ पर एच यूसुफ मेरे हिसाब से आपको सबसे पहले पिक करना है। इनका मुझे एक्शन बहुत कमाल का लगा और ये बॉलर भी मुझे बहुत अच्छे लगे, साथ में ये थोड़ी सी बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, तो मैं इनको लूँगा। नेक्स्ट में यहाँ पर एल्विन जैकब को भी पिक करूँगा, ठीक है। भले ही इनका सिलेक्शन कम है लेकिन बॉलर है कमाल के, पिछले साल दस मैच से नौ दस मैच में नौ विकेटें लेकर गए थे, तो मैं इनको भी पिक करूँगा, ठीक है। आप नहीं लेना चाहते तो आप नहीं भी ले सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर डी विनू वारगासे भी हैं, इन्होंने पहले टी टेन में दो विकेटें ली थी, तो आप इनको पिक कर सकते हैं। मैं नहीं पिक करूंगा, मैं उनकी जगह पर यहाँ पर पी आचार्य को पिक करूंगा। ये मेरे गाइस डिफरेंशियल पिक का काम करेंगे इस मैच में। मैं इनको क्यों पिक कर रहा हूँ, बॉलर अच्छे हैं, पहले टी टेन में विकेट नहीं मिला लेकिन बॉलर अच्छे हैं, इसलिए मैं इनको पिक करूँगा। उज्जैर को आप ले सकते हैं, लेकिन ये दूसरा टी टेन खेले नहीं थे, ठीक है, तो मैं अभी के लिए रिकमेंड नहीं करूँगा। आप डी विनू वारगासे को ले सकते हैं, के जॉर्ज को बॉलिंग करेंगे या फिर नहीं, तो एक ही आपके पास ऑप्शन है, ये आप इनको लेना चाहते तो ले सकते हैं। तो ये गाइस आपके लिए यहाँ पर नौ प्लेयर की टीम बनती है, ठीक है। ये नौ प्लेयर मेरे हिसाब से नौ में से आठ प्लेयर तो सात नौ प्लेयर आपको अपनी टीम में रखने चाहिए, जो मुझे इंपॉर्टेंट लग रहे हैं सबसे ज़्यादा। तो पहले आपको ये नौ प्लेयर रखने हैं। अब यहाँ पर ऑप्शन में हमारे पास है, यहाँ पर देखेंगे तो मेरे हिसाब से सबसे पहले तो मैं जे आसिफ को लूँगा, जो कि मुझे बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करके देंगे। और साथ में नेक्स्ट यहाँ पर विकेट कीपिंग में हम यहाँ पर ओ रसूल को ले या फिर I D Silva को ले। मेजॉरिटी पीपल, ज़्यादातर लोग यहाँ पर ओ रसूल को लेंगे, लेकिन मैं जाऊँगा यहाँ पर I D Silva के साथ में, जो कि मुझे ज़्यादा बेटर बैट्समैन लगते हैं ओ रसूल के मुकाबले। और ध्यान रखिएगा ईशान डी सिल्वा बुल्गारिया के नेशनल टीम के लिए खेलते हैं, तो उनका ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा और वो ज़्यादा हायर लेवल पर खेलते हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ईशान डी सिल्वा मुझे यहाँ पर इस मैच में अच्छा परफॉर्म करके देंगे, तो मैं उनके साथ जाऊंगा। तो ये गाइज आपके लिए अभी के लिए टीम का प्रीव्यू बन जाता है, जिसमें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अगर मैं ऑप्शन की बात करूं तो कैप्टनसी का अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको एक ही ऑप्शन दूंगा, वो है सुलेमान अली, ठीक है। आप सिंपली इनको कैप्टन कर ले, या आप स्मॉल लीग खेल लो या फिर ग्रैंड लीग, कैप्टन आप इनको कर ले। वाइस कैप्टनसी की मैं आपको ऑप्शन दे देता हूँ, आप उनमें कर सकते हैं।
ए हुसैन एक अच्छे ऑप्शन है जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकते हैं। एस हुसैन अच्छी ऑप्शन है, ठीक है, ये दोनों प्लेयर हो गए और यही दो मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ अभी के लिए, ठीक है। वैसे ए नखूडा भी ठीक है, लेकिन वो ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर रहेंगे। तो ए हुसैन और एस हुसैन में से आप अपना वाइस कैप्टन कर सकते हैं। मुझसे पूछेंगे तो मेरे अभी के लिए कैप्टन है एस अली और वाइस कैप्टन है ए हुसैन। मैं ज़्यादा ऑलराउंडर प्रेफर करता हूँ गाइस, लेकिन आप चाहें तो एस हुसैन को भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं, क्योंकि वो भी बहुत कमाल के बैट्समैन हैं। पहले टी टेन में भी बहुत कमाल का खेले थे और पिछले साल भी बहुत कमाल का खेले थे। और ग्रैंड लीग के लिए अगर आप मुझसे पूछ रहे हैं तो ईशान डिसिल्वा मस्ट है और ए नखूडा भी मस्ट है, ठीक है। तो इन दोनों का आप ग्रैंड लीग में ध्यान रखिएगा, इन दोनों को ग्रैंड लीग में एज ए C/VC आपको एक ना एक टीम में जरूर ट्राई करना है, ठीक है। तो ये गाइस अभी के लिए टीम बन जाता है, इसमें डेफिनेटली चेंजेस होने वाली है। जो आपको final team अपडेट मिलेगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, वहाँ पर आप ज्वाइन करना ना भूलें। ये गाइस हमारे टेलीग्राम चैनल है, आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर हमारे टेलीग्राम चैनल का आपको लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कर कर भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा आप चाहें तो टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं SK11EXPERT और यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। गाइस आपके लिए ज्वाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। कल आप देख ही सकते हैं रिजल्ट आपके सामने, मैंने आपको पहले भी वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, कल यहाँ पर मिनी ग्रैंडिंग ग्रैंडिंग वन हुआ है। तो बहुत कमाल की मैं आपको यहाँ पर टिप्स देता हूँ गाइस। मैं आपको रिकमेंड तो नहीं करता हूँ कि आप मेरी टीम कॉपी पेस्ट करें, फिर भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ज्वाइन करना, क्योंकि बाई चांस अगर कोई नया प्लेयर खेलता है तो उसका स्टैट्स भी आपको यहीं पर जानने को मिलेगा, तो आप ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। और साथ में गाइस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको एक कमाल की यूनिक fantasy ऐप का लिंक मिलेगा जिसका नाम है क्रिकेट प्लस प्लस। अगर आपने अभी तक क्रिकेट प्लस प्लस ऐप पर खेलना स्टार्ट नहीं किया है तो फटाफट से आप खेलना स्टार्ट कर सकते हैं। एकदम यूनिक fantasy ऐप है, इसमें आपको hot and not player select करने को होते हैं, यानी कि पांच आपको हॉट प्लेयर सेलेक्ट करने को होते हैं जो कि आपको लगता है सबसे ज़्यादा पॉइंट्स देंगे, और तीन नॉट प्लेयर्स जो कि आपको लगता है सबसे कम पॉइंट्स देंगे। कोई क्रेडिट का इशू नहीं होगा, आपको 25 का Sign Up Bonus मिलेगा जब आप मेरे Referral Code SK11EXPERT से पहली बार साइन अप करेंगे तो, और साथ में 50 का आपको डिपॉजिट बोनस भी मिल जाएगा जब आप अपने फ्रेंड को रेफर करेंगे तो, ठीक है गाइज। और साथ में इंस्टेंट विड्रॉल भी है 10 सेकंड के अंदर में। और सबसे मेन बात, 100% बोनस वाली कॉन्टेस्ट है हर मैच में, यानी कि आपका एक भी पैसा नहीं लगेगा और आप एकदम फ्री में, जो आपको 25 का बोनस मिलेगा ना रजिस्टर का, आप उससे एकदम फ्री में खेल सकते हैं। तो गाइज आप एक बार जरूर cricket plus plus app try करिएगा, मेरे हिसाब से बहुत कमाल की यूनिक ऐप है और बहुत ईजी विनिंग आप यहाँ पर कर सकते हैं। आप एक बार जरूर ट्राई करिएगा, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस ऐप का लिंक मिल जाएगा। साथ में गाइज एक और ऐप का लिंक मिलेगा जिसका नाम है GOFSKI। ये भी एक बहुत कमाल की ऐप है गाइज। इसमें आपको हर दिन गिव अवे मिलती है, यानी कि 100% बोनस वाली कॉन्टेस्ट। विड्रॉल इनका बहुत फास्ट है, 1 से 2 घंटे में मिल जाता है। कमीशन बहुत कम है, साथ में विनिंग डिस्ट्रीब्यूशन ये बहुत जल्दी करते हैं। ब-, इनका डिपॉजिट ऑफर बहुत कमाल का है जिसमें आप रियल कैश तक अर्न कर सकते हैं। वीकली, मंथली, सीरीज लीडर लीडर बोर्ड की कॉन्टेस्ट भी यहाँ पर चलती रहती है। आप 24 घंटे यहाँ पर सपोर्ट है आपके पास अवेलेबल व्हाट्सएप का, टेलीग्राम का, ठीक है। उसके अलावा 500 का आपको Sign Up Bonus भी मिलता है। जब आप मेरे Referral Code SK11EXPERT को पहली बार यूज करेंगे तो आपको 500 का Sign Up Bonus मिलेगा GOFSKI ऐप में। और ध्यान रखिए 20% बोनस तो आप हर मैच में स्मॉल लीग में यूज कर सकते हैं, तो ये भी एक बहुत कमाल की बात है। और यहाँ पर सबसे मेन बात यही है कि इसमें गाइस कंपटीशन बहुत कम है। मैं कमाल की विनिंग यहाँ पर करता हूँ, तो आप भी अगर कमाल की विनिंग करना चाहते हैं, आप किसी लो कंपटीशन वाली ऐप पर खेलना चाहते हैं, तो मेरे हिसाब से आप GOFSKI ऐप को प्रेफर कर सकते हैं, क्योंकि इस ऐप के पास बहुत कमाल कमाल के फीचर्स हैं और आप यहाँ से बहुत कमाल की प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। तो आप एक बार जरूर GOFSKI ऐप को ट्राई करिएगा गाइज। यहाँ पर अभी लीडर बोर्ड कॉन्टेस्ट भी चालू है बुल-, बुल्गारिया टी टेन के लिए। ये आप प्राइस पूल आप देख सकते हैं लीडर बोर्ड कॉन्टेस्ट का, जो कि बहुत कमाल का है। तो आप बहुत कमाल की विनिंग गाइज यहाँ पर लीडर बोर्ड कॉन्टेस्ट से भी कर सकते हैं। तो जरूर GOFSKI ऐप को ट्राई करिएगा। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कमेंट में बता सकते हैं। तो बस गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दे, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दे, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ऑन कर ले ताकि आप आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो बहुत जल्द मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।